महाराष्ट्र के Pune में एक तेज रफ्तार लग्जरी गाड़ी लोगों की आंखों में खटकती दिखाई दी। दरअसल इसीलिए भी क्योंकि इस ऑडी कार पर लाल बत्ती लगी हुई थी। लोगों के जहन में कई सवाल खड़े हुए कि लाल बत्ती अगर किसी ऐसी गाड़ी में लगी है जो इतनी लग्जरी है तो क्या सरकार ने नियम कानून बदलते हुए अधिकारियों को अब ऑडी जैसी महंगी कारें देनी शुरू कर दी है, या फिर कहीं कोई बड़ा फर्जीवाड़ा है? क्या कहीं कोई रईस ज़्यादा गलत तरीके से नाली और लाल नीली बत्ती का इस्तेमाल तो नहीं कर रहा है? ये कई सवाल जब जहन में खड़े हुए तो इस गाड़ी के नंबर की भी तलाश शुरू हुई कि दरअसल ये गाड़ी किसकी है। गौर किया गया तो पाया यह गया कि बाकायदा इस ऑडी कार पर महाराष्ट्र शासन लिखा हुआ है। तब सवाल और खड़े हुए कि क्या सरकार ने अब अधिकारियों को ऑडी कार देनी शुरू कर दी है, या फिर कहीं कोई बड़ा झोल है? और इसीलिए एक आरटीआई एक्टिविस्ट ने इसकी पूरी तफ्तीश शुरू की। पता यह चला कि Pune की ही एक ट्रेनी IAS officer है Pooja Khedkar, ये उनकी गाड़ी है। और ख़ास बात यह है कि सरकार ने उन्हें ये ऑडी कार नहीं दी थी, बल्कि उन्होंने अपनी ही प्राइवेट कार पर जो वो एक ट्रेनी IAS officer थी उस हक से उन्होंने नीली लाल बत्ती लगा ली और अपनी ही प्राइवेट ऑडी कार पर महाराष्ट्र शासन लिखवा लिया। लेकिन यह कानूनन शायद सही नहीं था। तफ्तीश इसकी भी आगे बढ़ी तो पता यह चला कि कुछ और मुद्दों को लेकर Pooja Khedkar के साथ विवाद जुड़ा हुआ है। पता यह चला कि Pune में जैसे ही एडिशनल डीएम के तौर पर, एसडीएम के तौर पर जब उन्हें नियुक्त किया गया तो एडिशनल डीएम उस वक्त छुट्टी पर चल रहे थे और तब उन्होंने जबरन उनके दफ्तर के सामने भी अपने नाम की तख्ती लगा दी। पूछताछ में यह पता चला कि कुछ दिन पहले उन्होंने जो एक ट्रेनी IAS ऑफिसर्स को सुविधाएं मिलती है उससे कुछ ज्यादा सुविधाओं की मांग की थी। हालांकि प्रशासन की ओर से उन्हें इनकार कर दिया गया था। तो उन्होंने इसके बावजूद कुछ सुविधाएं लेने की कोशिश की, जिसमें छुट्टी पर गए उस एडिशनल डीएम का कैबिन भी शामिल था, जिसके कक्ष के सामने ही उन्होंने अपने नाम की तख्ती लगा दी। कई चीजों को लेकर विवाद गहराता चला गया। इसे लेकर के शिकायत भी की गई और बाद में आखिरकार Pune से उनका ट्रांसफर महाराष्ट्र के ही वाशिम में कर दिया गया बतौर ट्रेनी IAS officer. लेकिन जब तफ्तीश आगे बढ़ रही थी तो कुछ चीजें और संज्ञान में आई। पता यह चला कि इस ट्रेनी IAS officer ने नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी का भी फायदा लिया, साथ ही आंशिक रूप से दिव्यांग होने का भी सर्टिफिकेट लगा करके यूपीएससी में सहूलियत हासिल की थी और जिसके आधार पर इनका सिलेक्शन भी हुआ।
इसमें भी तफ्तीश आगे बढ़ी, विवाद और गहराता गया। अब तक की जानकारी से यह पता चल रहा है कि दरअसल जिस तरह से यूपीएससी सिलेक्शन के बाद मेडिकल टेस्ट के लिए उन्हें बुलाया जाता है और चूंकि Pooja Khedkar ने आंशिक रूप से दिव्यांग होने का भी सर्टिफिकेट दिया था, इसकी क्रॉस वेरिफिकेशन के लिए दिल्ली के एम्स में इन्हें बुलाया गया, लेकिन तब वो वहां नहीं पहुंची और उनकी ओर से दलील ये दी गई कि वो कोरोना पॉजिटिव हैं इसलिए नहीं आ सकेंगे। और फिर एक प्राइवेट संस्थान से उन्होंने अपनी मेडिकल रिपोर्ट यूपीएससी को दे दी। मामला तो वहां उलझा ही था, लेकिन उसके अलावा एक और विवादित मुद्दा सामने आया जो Pooja Khedkar से ही जुड़ा हुआ है। बताया यह गया कि इन्होंने खुद को नॉन क्रीमी लेयर के तहत अभ्यर्थी माना था, लेकिन एक अहम कड़ी इनके परिवार से जुड़ती दिखाई दी। इनके पिता पिछला लोकसभा चुनाव लड़े थे और खास बात यह है कि वंचित बहुजन आघाड़ी यानी कि प्रकाश आंबेडकर की पार्टी से ये अहमदनगर का चुनाव लड़ते दिखाई दिए थे। तब उन्होंने एफिडेविट में अपनी आय 40 करोड़ बताई थी। सालाना आय का भी उसमें जिक्र करना होता है, जिसमें उसमें तकरीबन उनचास लाख रुपए की सालाना आय बताई गई। वहीं दूसरी तरफ Pooja Khedkar ने यूपीएससी में नॉन क्रीमी लेयर का फायदा उठाया, जिसमें कि आय सीमा 8 लाख रुपए होती है। तो क्या गलत जानकारी दी गई थी Pooja Khedkar की ओर से? ये तमाम विवाद Pooja Khedkar के साथ जुड़ते चले गए। पारिवारिक पृष्ठभूमि को अगर देखें तो इनकी मां मनोरमा, डॉक्टर मनोरमा, जो कि अहमदनगर में ही एक डॉक्टर भी हैं, पूर्व सरपंच हैं एक गांव की, और जिस गांव से वो आती हैं मूलतः उसी के मंडल अध्यक्ष रहे इनके अपने चाचा भी, जो कभी 5 साल तक बीजेपी से जुड़े रहे, लेकिन तब के सांसद सुजय पाटिल से बताया गया कि कुछ विवाद हुआ और तब उन्होंने साथ छोड़ दिया, मंडल अध्यक्ष पद से भी उन्हें हटाया गया। उसके बाद इनके पिता ने प्रकाश आंबेडकर की पार्टी से लोकसभा का चुनाव भी लड़ा था। तमाम चीजें अब सामने आती चली जा रही है कि उनके पिता ने अपनी वार्षिक आय कितनी बताई और बेटी ने, जो कि अब ट्रेनी IAS officer हैं, उन्होंने अपने परिवार की वार्षिक आय कितनी बताई थी, नॉन क्रीमी लेयर में बता करके सुविधा पाई थी। और इसके अलावा भी क्या मेडिकल का जो सर्टिफिकेट उन्होंने दिया था वाकई वो सच्चा है, इसकी जो फिर एक बार जांच पड़ताल होती है उसमें भी वो हाजिर नहीं हुई।
और ऐसा उन्होंने एक बार नहीं किया, बल्कि तकरीबन 10 बार उन्हें बुलाया गया उस मेडिकल टेस्ट के लिए, लेकिन वो उसमें हाजिर नहीं हुई जहां के लिए उन्हें बुलाया गया था। लेकिन अब तमाम विवादों के बाद Pune से उनका transfer Washim कर दिया गया है, लेकिन विवाद अब भी खत्म नहीं हुआ है। Pooja Khedkar ने कहा है कि ये उनका क्षेत्राधिकार नहीं है कि इस पर वो कमेंट्स करें, इसलिए अब जो कुछ होगा विभागीय तौर पर ही होगा। लेकिन Pooja Khedkar आज पूरे देश भर में एक ट्रेनी IAS चर्चा का विषय बनी हुई हैं।